अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके साथ पंजाब बोर्ड्स और आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के रिजल्ट्स के हवाले से तमाम अपडेट शेयर करेंगे। सबसे पहले तो ये बात अब 100% कंफर्म हो चुकी है कि इंटरमीडिएट पार्ट टू यानी सेकंड ईयर का रिजल्ट कल 14 अक्टूबर की शाम पाँच बजे जारी किया जाएगा और मैट्रिक का रिजल्ट 16 अक्टूबर की शाम पाँच बजे अनाउंस किया जाएगा और स्पेशल एग्जाम्स नवंबर के एंड में कंडक्ट किए जाएंगे। बहरहाल इस साल Punjab boards position holder students का ऐलान नहीं करेंगे और किसी भी बोर्ड के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन होल्डर स्टूडेंट का नाम अनाउंस नहीं किया जाएगा। पंजाब के तमाम बोर्ड्स और एजे के बोर्ड के स्टूडेंट कल शाम पाँच बजे अपने बोर्ड की मुतल्लिका वेबसाइट से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इसके अलावा एस एम एस के ज़रिए भी अपना रिजल्ट चेक किया जा सकता है, जिसका तरीका कुछ इस तरीके से है कि आप जिस भी बोर्ड से बिलोंग करते हैं तो उसके मुताबिक दिए गए नंबर पर अपना रोल नंबर मैसेज करें और जवाबी मैसेज में आपको आपका रिजल्ट बता दिया जाएगा। लाहौर बोर्ड के student eight double zero two nine पर अपना रोल नंबर मैसेज करें, जिससे उनका रिजल्ट बता दिया जाएगा। गुजरांवाला बोर्ड के student eight double zero two double nine पर मैसेज करें। फैसलाबाद बोर्ड के student eight double zero two four zero, Rawalpindi के लिए eight double zero two nine six और मुल्तान बोर्ड के student eight double zero two nine three पर मैसेज करें। और इसके बाद आपको बताएं कि लाहौर और फैसलाबाद बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट्स के ऊपर रिवाइज्ड प्रमोशन पॉलिसी अपलोड कर दी गई है। ये प्रमोशन पॉलिसी रिवाइज्ड रूल्स के साथ जारी की गई है और इसमें एक शिक ऐड की गई है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनके पेपर चेक करने के बाद 33% से मार्क्स कम बनते हुए और वो फेल होते हुए, तो ऐसे स्टूडेंट्स को पासिंग मार्क्स देकर पास कर दिया जाएगा और इन्हें 33% मार्क्स ग्रांट किए जाएंगे। इस साल एबसेंट स्टूडेंट्स के अलावा मैट्रिक और इंटरमीडिएट के किसी स्टूडेंट को फेल नहीं किया जाएगा। ये प्रमोशन पॉलिसी वही है जो आज से दो माह पहले जारी हुई थी, लेकिन इसमें सिर्फ अब एक पॉइंट ऐड कर दिया गया है कि 33% मार्क्स देकर स्टूडेंट्स को पास किया जाएगा। इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स का रिजल्ट पार्ट टू के इलेक्टिव सब्जेक्ट्स के मार्क्स की बेसिस पर कैलकुलेट किया जाएगा। इन्हें कंपलसरी सब्जेक्ट्स में 5% एडिशनल मार्क्स भी दिए जाएंगे। और यहाँ उन तमाम स्टूडेंट्स की कैटेगरीज बताई गई हैं जिन्होंने इस साल इंटरमीडिएट के सिर्फ पार्ट टू के ही इम्तिहानात दिए हैं, उनके इलेक्टिव सब्जेक्ट्स की बेसिस पर ही उन्हें कंपलसरी सब्जेक्ट्स में मार्क्स दिए जाएंगे। ऐसे स्टूडेंट्स को 5% एडिशनल मार्क्स भी ग्रांट किए जाएंगे और अगर ये स्टूडेंट्स फेल होते हुए तो इन्हें 33% पासिंग मार्क्स ग्रांट कर दिए जाएंगे। याद रहे कि यहाँ मार्क्स इंप्रूवमेंट के स्टूडेंट्स का भी जिक्र किया गया है, जिसका मतलब ये है कि इंप्रूवर स्टूडेंट्स को भी कंपलसरी सब्जेक्ट्स में पाँच फीसद इजाफी मार्क्स दिए जाएंगे। इंप्रूवर स्टूडेंट्स इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे कि क्या उन्हें कंपलसरी सब्जेक्ट्स में फाइव परसेंट एडिशनल मार्क्स मिलेंगे या नहीं, और अब प्रमोशन पॉलिसी से ये बात वाज़ेह हो गई है कि इंप्रूवर स्टूडेंट्स को भी कंपलसरी सब्जेक्ट्स में पाँच फीसद इजाफी नंबर मिलेंगे। और ये बात मजीद भी एलेबोरेट हो जाती है अगर आप पॉइंट नंबर थ्री देखें, जिसमें क्लियरली बात मैंशनड है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट जो इंटरमीडिएट पार्ट वन यानी फर्स्ट ईयर को इंप्रूव कर रहे थे तो उनका रिजल्ट भी सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स की बेसिस पर बनेगा और उन्हें कंपलसरी सब्जेक्ट्स में उसी तनासब से मार्क्स दे दिए जाएंगे जितने उनके इलेक्टिव सब्जेक्ट्स में होंगे।
मजीद ऐसे तलबा को फाइव परसेंट एडिशनल मार्क्स भी ग्रांट किए जाएंगे। इंटरमीडिएट के साथ साथ मैट्रिक पार्ट टू यानी दसवीं क्लास के स्टूडेंट्स के मार्क्स भी कंपलसरी सब्जेक्ट्स की बेसिस पर ही बनेंगे। तमाम स्टूडेंट्स को कंपलसरी सब्जेक्ट्स में फाइव परसेंट एडिशनल मार्क्स मिलेंगे और फेल होने वाले स्टूडेंट्स को थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स देकर पास कर दिया जाएगा। और प्रैक्टिकल्स के मार्क्स इस हिसाब से दिए जाएंगे कि पचास फीसद नंबर तमाम स्टूडेंट्स को फुल मिल जाएंगे, जबकि बाकी पचास फीसद उस सब्जेक्ट के थ्योरी के पेपर के मार्क्स की प्रोपोर्शनेट के हिसाब से मिलेंगे। इसके अलावा पॉइंट नंबर सिक्सटीन में ये बात मेंशन की गई है कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट के ऐसे तमाम स्टूडेंट जो अपने एग्जाम्स में एबसेंट रहे या जो थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स देकर पास किए जाने पर रजामंद नहीं हैं, तो ये नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में होने वाले स्पेशल एग्जाम्स में अपीयर हो सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट्स को रिजल्ट की अनाउंसमेंट के पंद्रह दिनों के अंदर स्पेशल एग्जाम्स में अपीयर होने के लिए रिटन फॉर्म में एप्लीकेशन देनी होगी। पॉइंट नंबर सेवनटीन नाइन्थ और फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट से रिलेटेड है कि अगर वो अपने रिजल्ट को एक्सेप्ट नहीं करते तो उन्हें रिजल्ट के अनाउंसमेंट के तीस दिनों के अंदर अपने मुतल्लिका बोर्ड को इन्फॉर्म करना होगा। ऐसे केस में इन स्टूडेंट्स का रिजल्ट कैंसिल कर दिया जाएगा और ये अगले साल दोनों पार्ट्स के यानी मैट्रिक के स्टूडेंट्स नाइन्थ और टेंथ के और इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स फर्स्ट और सेकंड ईयर के कॉम्पोजिट एग्जाम्स देंगे और अगले साल इनके दोनों पार्ट्स में जितने मार्क्स बनते हुए वही इनके फाइनल मार्क्स होंगे। तमाम स्टूडेंट्स की ट्रांसक्रिप्ट के ऊपर ये स्टेटमेंट मैंशनड होगी, the marks awarded are the best prediction of the performance and has been awarded under COVID nineteen examinations policy, hence considered as valid and fair. इस स्टेटमेंट से किसी स्टूडेंट को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपकी ट्रांसक्रिप्ट की वैल्यू इससे हरगिज़ कम नहीं होगी। और पॉइंट नंबर नाइनटीन के मुताबिक इस पॉलिसी का इतलाक दो हज़ार इक्कीस के एग्जामिनेशंस और रिजल्ट्स पर ही होगा, जबकि दो हज़ार बाईस के एग्जामिनेशंस और रिजल्ट्स पुराने रूल्स के मुताबिक ही होंगे। पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस के एडमिशन की मालूमात, मेडिकल कॉलेजेस के दाखिलों और एम डी कैट की मुकम्मल रहनुमाई, मेडिकल, इंजीनियरिंग, लॉ और फाइन आर्ट्स के entry test, allied health sciences, computer science, media studies, social sciences और बिजनेस स्टडीज़ के प्रोग्राम्स, यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन शेड्यूल और मेरिट लिस्टों की तफसील, नेशनल और इंटरनेशनल स्कॉलरशिप्स, बोर्ड इम्तिहानात, दाखिलों, रिजल्ट और इंप्रूवमेंट की मुकम्मल इंफॉर्मेशन, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के ज्वाइनिंग प्रोग्राम्स, कैरियर काउंसलिंग और तमाम ज़रूरी अनाउंसमेंट्स, नोटिफिकेशंस और तालीमी न्यूज़ हासिल करने के लिए अभी हमारा प्रोफेशनल व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें सिर्फ तीन सौ रुपये में पूरे साल के लिए। ज्वाइन करने का तरीका स्क्रीन पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।